नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में आप सोचते होंगे कि एक अच्छा यूट्यूबर बनने के लिए एक अच्छा यूट्यूब चैनल बनाने के लिए एक अच्छे camera की, अच्छे mic की, अच्छे setup की जरूरत है लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है आपका ये सोचना बिल्कुल गलत है अगर सबसे ज़्यादा जरूरत है तो वो है अपनी गलतिया सुधानने की अपने आपको improve करने की लेकिन कैसे चली जानते हैं इस वीडियो में आपका face channel होगा क्या faceless कोई सा भी हो, जरूरत दोनों में है अपने आपको improve करने की improve अपने आपको कैसे करना है मैं आपको step by step अच्छे से बताऊंगा वीडियो को ध्यान पूरवक देखते रहे पहले बात करते हैं face channel की जैसे मैं वीडियो बना रहा हूँ इस face channel की आपको दो से तीन चीजों पर खास ध्यान देना है आपको way of expression आप कैसे बोल रहे हो way of talking आपकी बोलने की lag क्या लाइब आप बना रहे हो कहां जादा कहां कम कर रहे हो इसका ध्यान रखना है और आपको शब्दों का भी ध्यान रखना है कि आप सब्द कैसे उचारन कर रहे हो सब्द सुद निकल रहे हैं या गलत निकल रहे हैं आपको क्या करना है जब आप इन तीनों चीजों को ध्यान रखकर ना कि मेरी इस वीडियो में जो गल्ती थी वो अगले में आए तो आपकी जो गल्ती थी वो इंप्रूव हो रही है मतलब कि आप प्रोग्रेक्स कर रहे हो और प्रोग्रेक्स करोगे तो आपका चैनल भी धीधरे गरो होने लगेगा देखो जब हम देजरे अपनी गलते सुधारते हैं तो हमारे चैनल आटमेटिक गरो होना सुरू जाएगा क्योंकि वीडियो अच्छे बनने लगेगी थमने ले अच्छा बनने लगेगा सब चीज अच्छे से होने लगेगी अब बात करते हैं फेसलेस चैनल की फेसलेस चैनल में फेस तो दिखता नहीं उसमें क्या जदर रोल होता है उसमें जदर रोल होता है वीडियो एडिटिंग का वो इसका देखो जब आप बोलते हो और उसमें फलो भी देखना पड़ता है कि कहां फलो ज़्यादा करना है और कहां कम क्योंकि face source में दिख नहीं रहा इसलिए आपको जब भी आप video बनाओ तो आपको video editing का खास ध्यान रखना है और बोलने का भी मतलब की जैसे आप कहीं आवाज जादा करनी है और कहीं down करनी है शब्दों को अच्छे से बोलना है ये दो से तीनी step आपको ध्यान रखने है वीडियो editing आपका voice over और तीसरी चीज़ हुई सब्द मतलब की आप कैसे बोल ले हो फलो आपका क्या है बोलने का और face channel हो आपको दोनों में ही अपने सब्द जो आप बोल रहे हो वो अच्छे से बोलने हैं